नमस्कार आप देख रहे हैं तेजखवर 24 और वक्त है खबरों का रिवाजुले की गोविंदगर पुलस ने ओल्लाइन सट्टा खिलाने बाले एक यूवा को गिरफदार किया है पुलस ने कारवाई करते हुए खातों में जमा 50 लाग की रकाम फ्रीच की है और 20 लाग की कार एवं मोबाईल जब्त कर एक आरोपी को गिरफदार किया है जब कि दो आरोपी फरार हो गए है इस पुरे कारवाई को लेकर थाना प्रभारी शिवागरवाल ने जानकारी देते हुँ बताया कि मुक्वीर की सूचना पर ओनलाइन एप के माध्यम से सत्ता खिला रही आरोपी को गिरफदार किया गया है जिसके कबजे से लभख 50 लाग की रकम बैंक कहतों में फ्रेश किया गया है वं कार मोबाईल सहीत 20 लाग की समगरी जब्त की गई है थाना प्रबारी ने बताया कि मुक्वीर ने सूचना दे की अबनेश दिवेदी वम उसके दो साथी गोविंदगर तलाव के पास आम की पेड के नीचे ओनलाइन एप के माध्यम से सट्टा खिला रहे हैं सूचना पर ततकाल कारवाई करते हुए दबिस्ती गई तो घटनास्थल पर ओनलाइन एप के माध्यम से सट्टा खिलार है आरोपी अबनेश दिवेदी पिता नरेंद्र दिवेदी निवासी ग्राम बासा को पकड़ा गया जिसके मोबाईल में सट्टे का लंबा कारोबार मिला है बैंक खातों की जानकारी लेने पर उसके कबड़े से लगभग 50 लाग की रकम बैंक खातों में फ्रीच की गई इबन 20 लाग रुपे की कारवाई जब्त किया गया कारवाई के दोरान मौकी से दुआरूपी फरार हो गए आरूपी के विरुध मामला दर्श कर पूश्ताज की जा रही है इस पूरी कारवाई का दौरान पुलो सधिक्षक विवेक सिंग की निर्दिर्श पर उपपुलो सधिक्षक मुख्यालाय स्रीमती हिमाली पाथा किमार दर्शन में थाना प्रभारी शिवागरवाल एसाई दलजीज सिंग आरक्षक राहुल पांडी उपेंद्र सिंग दिवा दिवाई प्रभावाल एप के जरी एक गिरो जो है सट्टा खिला रहा है और युवापीडी को अंधेरे की और ले जा रहा है तो ततकाल तज़्दीक की गई वरिष्ट दीकारियों के मार्वडशन में कारवाई की गई है उसको अरेस्ट करके हमने उसके मुबाईल की अगर वो पैसा अवैत तरीके से आया है तो संबंदित विवाग के लिए लिककर कारवाई की जाएगी कई लोगों के नाम सामने आये हैं और वो जिस तरीके से जाच आगे बढ़ती जाएगी उस तरीके से कारवाईयां भी बढ़ती जाएगी अभी कोई फर्यादी भी पगड़ने के वाद क्या साम ने आया कि उसके साथ ऐसी वादास नहीं है नहीं वो फर्यादी नहीं एक्शली वो जान बूचके ही लोग उसमें जो है इन्मॉल्व होते हैं और ये ब्रोकर का काम कर रहे थे लोगों को जो है सट्टे के उसमें जाल म लगाते हैं और ये लोगों का प्रलोवन रहता है और ये खुद भी लाब कमाते हों से इसके बादे क्या कारवाई की जाएगी कि इस तरह से कार आगे वालदा सुना होता है ब्यापा कि सतर पर पुलिस अदिक्शक महोदय ने इसको जो है निगरानी सतत निगरानी में लग आया हुआ है और इस तरीकी के जितने भी लोग है उन पर सतत निगरानी करके लगातार कारवाई की जाएगी